Hello and welcome everyone. इस video में हम बात करेंगे सांख्यिकी की tino branches में डिफरेंट के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे, उसके लिए कुछ पैरामीटर्स लिए हैं हमने। पहला पैरामीटर लिया डिस्कवरी। तो देखिए पहली जो ब्रांच आती है वो आती है क्लासिकल सांख्यिकी, जिसकी डिस्कवरी किया गया था मैक्सवेल और बोल्ट्जमैन के द्वारा। फिर दूस-, दूसरी आती है वो आती है Bose Einstein सांख्यिकी, इसकी डिस्कवरी सत्येंद्रनाथ बोस और अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा किया गया। तीसरी जो ब्रांच आती है वो आती है fremi Dirac statistics, जिसकी डिस्कवरी किया गया था फर्मी और डिराक के द्वारा। अब देखिए दूसरी हम पैरामीटर्स यूज़ करें यहाँ पे नेचर ऑफ द पार्टिकल्स। दो स्टैटिस्टिक्स है, अलग अलग स्टैटिस्टिक्स में अलग अलग पार्टिकल्स, मतलब जो पार्टिकल्स होंगे उसका ने, आ, उसका नेचर्स होगा। तो देखिए पहला जो नेचर आता है उनमें कि डिस्टिंग्विशेबल, यानी कि देखिए क्लासिकल जो सांख्यिकी उसमें पार्टिकल्स में हम अंतर बता सकते हैं, इसलिए देखेंगे और हम उसमें अंतर बता सकते हैं। लेकिन जो बाकी स्टैटिस्टिक्स है उसमें हम अंतर नहीं बता सकते, वो इसलिए वो इनडिस्टिंग्विशेबल होते हैं। ठीक है, हम इसको जो है एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। देखिए जो क्लासिकल गैस होती हैं हम उसमें अंतर इसलिए बता सकते हैं क्योंकि वो क्या है, क्लास, क्लासिकल पार्टिकल्स होते हैं जो कि इस स्टैटिस्टिक्स के अंतर्गत आते हैं। लेकिन देखिए इनमें दोनों स्टैटिस्टिक्स जिनमें हम इंडिग इनडिस्टिंग्विशेबल बोल रहे हैं, इनमें देखिए कैसे नहीं बता सकते। तो देखो इलेक्ट्रॉन्स है, फोटॉन्स है, हम इनमें अंतर नहीं बता सकते, वो इन दोनों में आते हैं। अब देखिए तीसरी पैरामीटर हम यूज़ करते हैं size of the phase cell. Phase cell का साइज क्या होता है, तो देखिए क्लासिकल जो सांख्यिकी होती है उसमें जो पार्टिकल को अपने हिसाब से हम कम ज़्यादा ले सकते हैं और उस हिसाब से हम उसकी जो फेज सेल को एडजस्ट कर सकते हैं। लेकिन जो बाकी जो सांख्यिकी है उनमें जो है फेज सेल के साइज को कभी भी हम एच क्यूब से कम नहीं कर सकते, ये इसका कंडीशन है। अब बात करते हैं एप्लीकेशंस की। तो देखिए पहला जो एप्लीकेशंस है, अगर हम बात करें स्टैटिस्टिक्स की, पहला जो है वह है classical statistics. उसकी एप्लीकेशन हम जो है हम उसका हम यूज़ जो है क्लासिकल में करेंगे, लेकिन जो बाकी जो सांख्यिकी है उसका यूज़ जो है क्वांटम में, क्वांटम स्टैटिस्टिक्स में किया जाता है। अब बात करें हम अगली जो पैरामीटर्स है वो है प्रॉपर्टीज़ ऑफ द पार्टिकल्स। तो देखिए जो क्लासिकल सांख्यिकी होती है उसमें जो है वेव फंक्शंस का जो स्पिन होता है, spin of the wave function, वो कभी भी ओवरलैप नहीं करते, क्योंकि वो फ्रीली मूव करेगा अपने अकॉर्डिंग, वो कभी भी एक दूसरे को ओवरलैप कर ही नहीं सकता। लेकिन बाकी जैसे बात करेंगे Bose Einstein statistics, इसमें जो होता है क्या स्पिन, अगर हम स्पिन जो इसमें क्या होता है समपूर्णांक होता है, तो ये जो है जैसे कि समपूर्णांक मतलब ज़ीरो वन टू इस तरीके से होता जाए तो वो जो है ओवरलैप कर जाता है। और fremi Dirac statistics में क्या होता है कि यही जो पार्टिकल्स अगर विषम पूर्णांक होते हैं, one by two, three by two, five by two, इस तरीके से, तो वो ओवरलैप करेंगे, ये इसकी कंडीशंस हैं। अब नेक्स्ट अगर पैरामीटर्स हम ले तो पार्टिकल्स को क्या बोलेंगे हम? देखिए हम तीनों स्टैटिस्टिक्स यानी कि अलग-अलग सांख्यिकी में अलग पार्टिकल्स को अलग-अलग नाम रखेंगे। तो देखिए क्लासिकल पार्ट स्टैटिस्टिक्स है तो क्लासिकल पार्टिकल्स नाम दे देते हैं, एग्जाम्पल के लिए आप ले सकते हो क्लासिकल गैस को। Bose Einstein statistics, इसमें क्या होता है, इसके जो पार्टिकल्स होंगे उसको कहेंगे बोसोन्स, सब यहीं पे लगा हुआ है, बोस, बोस से बोसोन्स बना हुआ है, ठीक है। फोटॉन्स और फोनॉन्स इसके एग्जाम्पल्स आ जाएंगे आपके लिए। Fermi Dirac statistics के जो पार्टिकल्स होंगे उसको फर्मियन कहेंगे, जिसके एग्जाम्पल के लिए आप ले सकते हो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन्स, ये सब इसमें आ जाएंगे। अब बात करें रिस्ट्रिक्शन ऑफ द पार्टिकल्स, तो देखिए पार्टी पहला जो स्टैटिस्टिक्स है, पहली सांख्यिकी और दूसरी सांख्यिकी, उसके लिए कोई स-, कोई प्रतिबंध नहीं है, लेकिन fremi Dirac statistics में क्या होना चाहिए, पार्टिकल्स जो है पाउली के अपवर्जन नियम को फॉलो करना चाहिए, ठीक है, तब वो जो है इसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट जो पैरामीटर आता है वो होता है डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन। तो अलग-अलग जो सांख्यिकी उसके लिए अलग-अलग इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन जो देखने को मिल जाता है। I hope आपको ये वीडियो समझ आई होगी। अगर एक बार ज़रूर इसको जो है एग्जाम्पल जैसे कि, अ, mb में क्लासिकल गैस, बीई में फोटॉन्स, फोनॉन और फ-, अ, fd में इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स लेकर जो है आप एक बार इसको जो है रिवीजन जरूर करें ताकि आपके सारे डाउट जो है क्लियर हो सकें।